प्रसिद्ध लेखक और कवि श्री ब्रज श्रीवास्तव की एक सुंदर रचना दिव्या से सुनिए। इसमें ब्रज जी ने एक स्त्री के मनोभावों को बेहद खूबसूरती से उकेरा है। इसका शीर्षक है सुंदर स्त्री का बयान, पाँच कविताएँ। पहली कविता है, जिनमें आकर्षित करने की क्षमता है, कहाँ साझा करूँ तस्वीरों को? अकामुक दृष्टि कहीं नहीं, जो देखे चेहरे के नेपथ्य को भी, निरपेक्ष ऊर्जा किसे दे सकेगा? यह कथित सौंदर्य। निर्दोष नज़र से निहारना कौन चाहेगा? अपलक सदैव। दूसरी कविता। पुरुष को हासिल हो गई वह। आधिपत्य कर जीतने ही नहीं दिया स्त्री की इच्छाओं को। किसी चूक पर चिल्लाकर दिखा दिया पौरुष। क्या यही नियति हुई सुंदर चेहरे की? तीसरी कविता। तस्वीरों में स्वयं को देखती है तो उसे संतोषप्रद आह्लाद होता है। जीवन में देखती है तो शिकवे होते हैं। चेहरे पर रीझने के लिए अभी भी बैठे हैं मन चले। इस विडंबना पर कभी हंसती है, फिर क्षोभ से भर जाती है। चौथी कविता। सुंदर स्त्री, अब नहीं सुनना चाहती स्तुति वाक्य। गुजरा वह अंतराल। अब एक कोफ्त है, बिना प्यार के व्यतीत हुए क्षण। पांचवी कविता। तस्वीर में उपस्थित यह चेहरा चकित करने वाली सुंदरता से भरा है। पता नहीं उसके जीवन में भी होगी कि नहीं सुखानुभूति की मौजूदगी। धन्यवाद।